अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, मेरा नाम असद है और ये c programming language का लेसन नंबर 13 है। इस लेसन में मैं आपके साथ c langauge में लूप्स को डिस्कस करूंगा। इसके लिए मैं फिर से कोड ब्लॉक्स ओपन कर लेता हूँ, क्योंकि मैं हर लेसन के लिए एक न्यू प्रोजेक्ट बना रहा हूँ। Create new project, C loops. Font size थोड़ा सा बढ़ा लेता हूँ। अगर आप अभी डायरेक्टली ये वाला वीडियो लेसन देख रहे हैं और आप बिल्कुल स्क्रैच पे हैं तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि जो पीछे वाले लेसन्स हैं वो आप लाजमी देखें, अदरवाइज इस पार्ट की आपको बिल्कुल समझ नहीं आएगी। अक्सर हमारे पास कोई ऐसी सिचुएशन आ जाती है कि हम रिपीटेडली कोई काम करवाना चाह रहे होते हैं, कोई इंस्ट्रक्शन है उसे रिपीटेडली एग्जीक्यूट करवाना चाह रहे होते हैं, तो उसका कंट्रोल भी हमारे पास लैंग्वेज में अवेलेबल है। लैंग्वेज इस चीज़ को भी सपोर्ट करती है। किस तरह से सपोर्ट कर, सपोर्ट करती है? वो लूप की शक्ल में सपोर्ट करती है। c langauge में तीन तरह के लूप्स हैं। जो इसकी फर्स्ट टाइप है वो for लूप है, और जो सेकंड टाइप है while लूप है, और जो थर्ड टाइप है वो do while loop है। अब जो ये तीनों के तीनों लूप्स हैं इनको वन बाय वन देखते हैं। हमेशा एक चीज़ याद रखें, जब भी आप लूप की बात करते हैं, लूप किसी स्पेसिफिक पॉइंट से स्टार्ट होता है, किसी स्पेसिफिक पॉइंट पे टर्मिनेट करता है, और उसके अंदर हम कोई स्पेसिफिक ऑपरेशन परफॉर्म करवा सकते हैं। यानी फॉर एग्जांपल, अगर आप लूप को अंडरस्टैंड करना चाहते हैं तो ये तीन चीजें उसमें आती हैं। इनिशियलाइजेशन, उसके बाद कंडीशन एंड चेंज। अगर आप इसका सिंटैक्स देखना चाहते हैं तो इसका सिंटैक्स for लूप का इस तरह से नजर आएगा। सबसे पहले इनिशियलाइजेशन, उसके बाद टर्मिनेटर। टर्मिनेटर इस सेमी कॉलन को कहते हैं जो कि एक इंस्ट्रक्शन को टर्मिनेट करता है, उसका साइन होता है। उसके बाद कंडीशन, कंडीशंस हम ऑलरेडी यूज कर चुके हैं, इफ एल्स स्टेटमेंट्स में भी यूज की थी और उसके साथ स्विच में भी हम लोगों ने कंडीशंस का काम किया था। लेकिन जो रिलेशनल ऑपरेटर्स हैं उनको इन कंडीशंस में इस्तेमाल किया जाएगा, जैसे इफ एल्स में कर रहे थे। उसके बाद जो ये वाला पार्ट आता है इसे चेंज कहते हैं। अब चेंज में क्या आ सकता है, थोड़ी सी डिटेल में और एडअप कर देता हूँ। दिस, दिस इज वेयर ये स्टार्टिंग पॉइंट starting point, ending point, और उसके बाद जो चेंज वाला पार्ट है इसमें इंक्रीमेंट भी आ सकता है और डिक्रीमेंट भी आ सकता है। इंक्रीमेंट, डिक्रीमेंट, ये तीन चीजें हमेशा एक चीज याद रखें, ये तीन पार्ट्स आपके लूप में आते हैं। एक नॉर्मल लूप अगर आप लिखते हैं तो ये तीन पार्ट आते हैं। लूप की एक एग्जांपल करते हैं, ये काम कैसे करती है। सबसे पहले मैं यहाँ पे एक वेरिएबल डिक्लेयर कर लेता हूँ, int i equals to one। मैंने एक वेरिएबल डिक्लेयर किया आई के नाम से और उसको वन के साथ इनिशियलाइज भी कर दिया। क्योंकि ये एक वेरिएबल है तो वेरिएबल का कोई भी नाम हो सकता है। फोर, अब लूप मैं चाह रहा हूं कि टेन टाइम्स चले, इसके अंदर मैं एक स्टेटमेंट लिखूंगा, मैं चाहूंगा कि वो स्टेटमेंट टेन टाइम्स प्रिंट हो, तो कैसे होगी? I equals to one. अब यहां पे आप कह सकते हैं कि मैंने ऊपर i equals to one लिखा है, मैंने फिर नीचे i equals to one लिख दिया है। मैं चीजों को बहुत ज्यादा सिंपल रखना चाह रहा हूं, इसलिए अभी के लिए ये ठीक है, कोई इशू नहीं है। उसके बाद जो नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन है, अब मैंने वन से लेके टेन तक जाना है, तो वन से लेके टेन तक कैसे जाऊंगा? I is less than और इक्वल टू टेन। उसके बाद i equals to i plus one। अब ये वाला पार्ट मैंने पहले कभी आपके साथ डिस्कस नहीं किया, और जिस दिन मैंने आपके साथ एरिथमेटिक ऑपरेटर्स डिस्कस किए थे मैं उस दिन भी ये आपके साथ डिस्कस करना भूल गया था। इसको पहले डिस्कस कर लेते हैं, जो ये वाला पार्ट है, इसे चेंज वाला पार्ट कहते हैं। अगर आप ऊपर वाला लूप देखते हैं तो इसमें ये चेंज वाला पार्ट है, इस पार्ट में आ जाते हैं। अब यहां पे देखें आई नजर आ रहा है। अब इंक्रीमेंट की जब भी आप बात करते हैं तो इंक्रीमेंट के तीन मेथड होते हैं। इंक्रीमेंट के लिए आप आई प्लस प्लस भी लिख सकते हैं, i equals to i plus one भी लिख सकते हैं, i plus equals to one भी लिख सकते हैं। इन तीनों का सेम मतलब है कि सेम काम कर रहे हैं। अब हो क्या रहा है, अगर जो नीचे वाली लाइन है इनको मैं कमेंट कर देता हूं और इस लाइन को, इस लाइन की आउटपुट आपको दिखाता हूं। प्रिंट एफ डी आई, तो आप देखेंगे यहां पे लाइन नंबर 21 पे मैंने इसको इनिशियलाइज किया वन के साथ। लाइन नंबर 23 जैसे ही आती है, आई के अंदर वन का इंक्रीमेंट हो गया, यानी कि आई के अंदर वन ऐड हो गया, एक, एक नंबर इसमें ऐड हो गया। वो नंबर क्या था? वन।
प्रोग्राम अगर रन करते हैं तो देखें यहाँ पर टू आ रहा है। टू कैसे आ रहा है? आई के साथ इनिशियलाइज किया, लाइन नंबर 23 पे आके इंक्रीमेंट हुआ, यानी कि नंबर बढ़ गया। वन खुद में ऐड कर लिया उसने, खुद में ऐड कर लेने के बाद जब रिजल्ट देखा तो टू आ गया। तो आई में इस टाइम पे टू पड़ा हुआ है। उसके बाद अगर मैं इस इंस्ट्रक्शन को रिमूव करता हूं और रिमूव करने के बाद देखता हूं i equals to i plus one, तो ये थोड़ी सी ज्यादा डिटेल में लिखी हुई इंस्ट्रक्शन है। अब यहां पे देखें आई की वैल्यू क्या थी वन, और ये क्या है one, one plus one equals to two, यानी सबसे पहले ये वाला पार्ट एग्जीक्यूट हुआ, इसकी कैलकुलेशन हुई, जो रिजल्ट आया वो आई में फिर से स्टोर हो गया और नीचे जो आउटपुट आई वो टू आ गई। अगर मैं प्रोग्राम रन करता हूं तो अगेन टू आ गया। अब इसकी जो एक थर्ड वेरिएशन थी अब उसको देख लेते हैं, प्लस इक्वल्स टू वन। अगर मैं इसको रन करता हूं तो सेम आउटपुट आएगी, ये देखें टू। तो आप बेशक इस तरह से इंक्रीमेंट करवा लें, आप बेशक इस तरह से इंक्रीमेंट करवा लें, बेशक आप आई प्लस प्लस लिख लें, कोई भी इशू नहीं है। कहने का मतलब ये है अगर आप इंक्रीमेंट करवाना चाह रहे हैं तो ये तीनों की तीनों जो वेरिएशंस मैंने यहाँ पे लिखी हैं इंक्रीमेंट की, ये सारी की सारी वैलिड है। It's totally up to you. अगर आप इसकी जगह पर आई प्लस प्लस लिख देते हैं तो ये इसकी इस, इसका शॉर्ट हैंड बन जाता है। इंक्रीमेंट का, जो इंक्रीमेंट के लिए आप इंस्ट्रक्शन लिखते हैं उसका शॉर्ट हैंड बन जाता है। अगर मैं लिखता हूँ i equals to i plus one, तो ये थोड़ी सी इसकी डिटेल्ड फॉर्म आ जाती है। तो यहाँ पे एक चीज नोट करें, जो फर्स्ट वाली इंस्ट्रक्शन है जहां पे मैंने आई को वन के साथ इनिशियलाइज किया, उसके आगे टर्मिनेटर आया, यानी कि मैंने इसको बता दिया ये इंस्ट्रक्शन यहाँ पे कंप्लीट हो रही है। उसके बाद i is less than और इक्वल टू टेन, दूसरी इंस्ट्रक्शन यहाँ पे कंप्लीट हो रही है। जो तीसरी इंस्ट्रक्शन है उसके आगे मैंने सेमीकॉलन नहीं लगाया, यानी कि इसके आगे मैंने टर्मिनेटर नहीं लगाया। क्यों नहीं लगाया? क्योंकि सिंटेक्स है, जो लास्ट यहाँ पे इंस्ट्रक्शन आ रही होती है उसके आगे टर्मिनेटर नहीं लगाते। चलें अब इसको प्रिंट करवाते हैं। प्रिंटफ परसेंटेज डी, ये जो मैंने बैक बैक स्लैश टी लिखा हुआ है इसका मतलब होता है टैब, ये टैब की इंस्ट्रक्शन है। यानी फॉर एग्जांपल अगर आप अपने कीबोर्ड पे आते हैं तो कीबोर्ड के ऊपर टैब का बटन होता है, अगर आप वो प्रेस करते हैं तो स्पेस ज्यादा आ जाती है, ये वही टैब है। मैं लैंग्वेज को इंस्ट्रक्ट कर रहा हूं कि यहां पर टैब आएगा, जैसे ही नंबर प्रिंट हुआ उसके आगे टैब आ जाएगा, उसके साथ टैब भी प्रिंट होगा। यहां पर मैंने आई लिख दिया, आई मैंने जैसे ही लिखा तो ये देखें one two three four five six seven eight nine and ten.
तो टेन नंबर्स वहाँ पे प्रिंट हो गया। यहाँ पे काम कैसे हुआ? इसको थोड़ा सा डीपली देखते हैं। हाँ इस पर थोड़ा सा मैं रूम एडअप कर लूँ ताकि मैं चीज़ें अच्छे तरीके से एक्सप्लेन कर सकूँ। इसका मैं स्नैपशॉट ले लेता हूँ और माइक्रोसॉफ्ट पेंट पे चलते हैं। अगर आप एक लूप को अच्छे तरीके से अंडरस्टैंड कर, कर लेंगे तो बाकी के लूप आपके लिए बहुत ज़्यादा सिंपल हो जाएँगे। तमाम लूप्स में एक जैसा काम हो रहा होता है। अब यहाँ पर आप देखें सबसे जो पहला काम हुआ था लूपिंग वेरिएबल इनिशियलाइज हुआ था। ये जो आई है इसको लूपिंग वेरिएबल कहते हैं जिसकी वजह से लूप चल रहा है। उसके बाद क्या काम हुआ? कंडीशन चेक हुई। यहाँ पे चेक किया गया कि क्या आई की वैल्यू 10 से छोटी है या 10 के इक्वल है? तो इस टाइम पे आई की वैल्यू वन है, जो कि 10 से छोटी है। तो यहाँ पर लेस देन वाला जो पार्ट है, ये ट्रू हो गया। जब लेस देन वाला पार्ट हो गया, ट्रू हो गया तो ये पूरी की पूरी कंडीशन ट्रू कंसिडर हो गई। जैसे ही कंडीशन ट्रू कंसिडर हो गई, एग्जीक्यूशन यहाँ पे आ गई, ये मैसेज प्रिंट हो गया। ये जैसे ही मैसेज प्रिंट हुआ, प्रिंट हो जाने के बाद एग्जीक्यूशन इस जगह पे आ गए। यहाँ पर आगे क्या काम हुआ, आई की वैल्यू वन थी, यहाँ पर आके टू हो गई। अब टू हो जाने के बाद फिर से कंडीशन चेक हुई, फिर से कंडीशन चेक हुई, अगर कंडीशन ट्रू हो गई फिर से लूप की बॉडी के अंदर आ गए और ये मैसेज डिस्प्ले हो गया, प्रिंट हो गया। मैसेज प्रिंट हो जाने के बाद फिर से वापस इंक्रीमेंट हुआ, इंक्रीमेंट हो जाने हो जाने के बाद फिर से कंडीशन चेक हुई और उसके बाद फिर से ये स्टेटमेंट प्रिंट हुई। तो ये काम कितनी दफा हुआ? ये दस दफा हुआ। अब यहाँ पे आपने एक सीक्वेंस नोट नहीं किया। अगर आप गौर से एक सीक्वेंस देखते हैं, जब फर्स्ट टाइम लूप चलेगा तो उस टाइम पे इसकी कुछ शक्ल इस तरह से बनेगी। हाँ, एक सेकंड मैं थोड़ा सा रूम यहाँ पे एडअप कर लूं। जब फर्स्ट टाइम लूप चलेगा, ओहो, फर्स्ट टाइम लूप के चलने पे ये दो इंस्ट्रक्शंस चेक होंगी। ये सिर्फ फर्स्ट टाइम होगा, यानी लूपिंग वेरिएबल इनिशियलाइज हुआ। मैं इसके ऊपर साथ नंबरिंग भी कर देता हूं, वन टू। अब वन और टू का मतलब ये है कि पहले कौन सी इंस्ट्रक्शन चलेगी। मैं इंस्ट्रक्शंस की इन इंस्ट्रक्शन का जो सीक्वेंस बन रहा है मैं उसकी बात कर रहा हूं। पहले ये वाली इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट होगी i इक्वल्स टू वन, फिर कंडीशन चेक होगी। उसके बाद कंडीशन अगर ट्रू होती है तो ट्रू हो जाने के केस में जो नीचे वाला पार्ट है, यानी कि जो मैं प्रिंट करवा रहा हूँ, वो प्रिंट वाला काम हो जाएगा। और प्रिंट वाला काम हो जाने के बाद जो नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन है, फिर वो एग्जीक्यूट होगी। मतलब अगर मैं इसकी नंबरिंग कर देता हूँ तो नंबरिंग करने के साथ आप नोट करें, तीसरी इंस्ट्रक्शन ये चलेगी। तीसरी इंस्ट्रक्शन ये चलने के बाद जो ये वाला पार्ट है, ये फोर्थ का है। जो नीचे वाली इसकी वेरिएशन है, उसमें लूप एक दफ़ा चल चल चुका है। जो ऊपर वाला पार्ट है, इसमें फ़र्स्ट टाइम चला है। जो नीचे वाला पार्ट है, अगर आप उसमें आते हैं, अब उसकी वेरिएशन देख लेते हैं। जब नेक्स्ट टाइम लूप चलेगा तो नेक्स्ट टाइम लूप चलने पे सबसे पहले जो इंस्ट्रक्शन नंबर फोर है, ये एग्जीक्यूट होगी। फिर इंस्ट्रक्शन नंबर टू जो है, ये एग्जीक्यूट होगी। यानी जब सेकंड टाइम लूप चलेगा, सबसे पहले ये वाला काम होगा इंक्रीमेंट वाला, और उसके बाद ये वाला काम होगा। और अगर मैं इसको नंबरिंग कर देता हूँ तो पहले ये इंस्ट्रक्शन चलेगी वन टू और उसके बाद नीचे थर्ड इंस्ट्रक्शन चलेगी, जो कि ये वाली है। ये थर्ड इंस्ट्रक्शन चलेगी। ठीक है, इसको रिपीट कर देता हूँ मैं। जब लूप फ़र्स्ट इसके साथ मैं मेंशन भी कर देता हूँ, इसका मतलब क्या है? Very first iteration rest of the other iterations यानी फ़र्स्ट इटरेशन यानी कि जब फ़र्स्ट टाइम लूप चला rest of the other iterations जो बाकी की इटरेशंस थी, जो बाकी दफ़ा लूप चला। जब फ़र्स्ट टाइम लूप चला तो यहाँ पे आप सीक्वेंस देखें। सबसे पहले इंस्ट्रक्शन ये थी यानी कि जो सबसे पहले इंस्ट्रक्शन थी वो ये थी। जो दूसरी इंस्ट्रक्शन चली, वो क्या थी? कंडीशन जो तीसरी इंस्ट्रक्शन थी वो क्या थी? प्रिंट किया। जो चौथी इंस्ट्रक्शन थी वो क्या थी? इंक्रीमेंट हुआ। तो ये वाला काम हुआ असल में।
अब अगर नीचे आते हैं तो नीचे आने के बाद आप क्या या नीचे नीचे अगर आते हैं जो इसकी वेरिएशन है वो क्या कह रही है? Rest of the other instructions जो फर्स्ट इटरेशन है उसके बाद की जितनी भी इटरेशन थी, सबसे पहले ये वाला पार्ट एग्जीक्यूट हुआ, यानी कि इंक्रीमेंट हुआ, उसके बाद कंडीशन चेक हुई, कंडीशन ट्रू हो गई तो एग्जीक्यूशन यहाँ पे आ गई लाइन नंबर थ्री पे, और ये पार्ट चला। उसके बाद फिर से आ, यहाँ पे जो इंक्रीमेंट वाला पार्ट है यानी कि वन वाला ब्लॉक ये एग्जीक्यूट हुआ, फिर टू और फिर थ्री। और ये काम जो हो रहा है ये कुछ इस तरह से हो रहा है। इसके बाद ये काम, इसके बाद ये काम, इसके बाद ये काम। तो ये इस तरह से एक साइकिल बना हुआ है। और अगर ऊपर आते हैं, ऊपर वाले वर्जन में आते हैं, सबसे पहले ये काम, इसके बाद ये काम, और इसके बाद ये काम। तो आई होप यहाँ पे आपको आइडिया समझ में आ गया। अगर आप ये आइडिया अच्छे तरीके से अंडरस्टैंड कर लेते हैं तो आने वाले टाइम पे आपको अंडरस्टैंडिंग में मसला नहीं आएगा, यानी जो डिफरेंट और वेरिएशंस हैं लूप की उनमें आपको मसला नहीं आएगा। ओके, अब लेट सपोज आप कहते हैं कि मैंने लूप के अंदर रहते हुए किसी नंबर का टेबल प्रिंट करवाना है। अब टेबल कैसे प्रिंट करवाया जा सकता है? फॉर एग्जांपल टेबल कुछ इस तरह से लग सकता है। अगर आप टू के टेबल की बात करते हैं, two multiply by one equals to two. हाँ, मैं कंप्लीट टेबल तो ऊपर नहीं लिखूंगा कमेंट में, लेकिन जस्ट आपको एक आइडिया देना है, उसके लिए मैं टेबल का पार्ट लिख देता हूँ। टू थ्री फोर, यानी कि आउटपुट का कुछ पार्ट मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, फोर सिक्स एट। यहां पर आप देखें लूप चल रहा है, टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, टू थ्री ज़ा सिक्स, टू फोर ज़ा एट। अब इस फॉर्मेट में मैंने लूप प्रिंट करवाना है और इस फॉर्मेट में लूप, पहली चीज ये है कि उसको मैंने प्रिंट करवाना है, जैसे अभी मैंने आपको बताया। सबसे पहले तो ये फॉर्मेट बनाना है, ये फॉर्मेट बनेगा कैसे असल में, ठीक है। तो यहां पे मैं एक नंबर लिख लेता हूं, int num equals to two. अब ये बेसिकली वो वेरिएबल है जिसमें वो नंबर पड़ा होगा जिसका टेबल हम जनरेट करवाना चाह रहे हैं, ठीक है। और अगर मैं स्क्रॉल डाउन करता हूं, अब ये वाला पार्ट आता है, यहां पे इसका फॉर्मेट बनाते हैं, यानी कि लूप ने इस तरह से डिस्प्ले होना है, इस तरह से ये फॉर्मेट बनाते हैं। तो सबसे पहले क्या आएगा, प्रिंटफ सबसे पहले टू आएगा। टू क्या है? ये वाला टू यानी कि नंबर इसको प्रिंट करवाना चाह रहे हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे प्लेस होल्डर आ जाएगा। परसेंटेज डी परसेंटेज डी आने के बाद स्पेस एक्स फिर से स्पेस अब इतना पार्ट हमने बना लिया, यानी कि इतना पार्ट बना लिया। आगे वन वाला पार्ट आ गया। अब यहाँ पे नोट करने लिखा हुआ है वन टू थ्री फोर ये सीक्वेंस आपको कहाँ पे मिल सकता है? अगर आप यहाँ पे नोट करें तो आई की वैल्यू वन से लेकर टेन तक जा रही है। पहले आई में वन आएगा, फिर इसमें टू आएगा, फिर थ्री आएगा, फिर फोर आएगा। तो ये सेम सीक्वेंस बन रहा है। तो इससे ये चीज़ साबित हो गई कि जो ये वाला पार्ट है, यहाँ पे लूपिंग वेरिएबल आएगा, ये उसकी जगह है। यहाँ पे मैं फिर से लिख दूँगा परसेंटेज डी अब इतना काम कर लिया हमने, यानी कि इतना सा, इतनी फॉर्मेटिंग कर ली है। इतनी फॉर्मेटिंग कर लेने के बाद अब ये अगला पार्ट आता है, अब इसकी फॉर्मेटिंग करनी है, ये वाला। अब इसकी फॉर्मेटिंग कैसे की जाएगी? Space equals to percentage D अब इसको यहाँ तक फॉर्मेट कर लिया। यहाँ तक फॉर्मेट कर लेने के बाद अब इस पार्ट का तो आपको पता है, ये सारे के सारे प्लेस होल्डर्स हैं। तो जिस सीक्वेंस में प्लेस होल्डर्स आ रहे हैं, उसी सीक्वेंस में मुझे आगे नंबर्स लिखना पड़ेंगे। तो सबसे पहला वाला, ये वाला पार्ट यहाँ पे कौन सा नंबर आएगा? टू टू किसकी वैल्यू है? नम की। तो सबसे पहले कॉमा के साथ मैं लिखूँगा नम। इस पार्ट को डील कर लिया, उसके बाद अब नेक्स्ट वाले पार्ट को डील करना है। अब नेक्स्ट वाले पार्ट को डील करने के लिए हमें क्या रिक्वायर्ड है? ये वाला पार्ट, यानी कभी इसमें वन आ रहा है, उसके बाद टू आ रहा है, फिर थ्री आ रहा है। यानी इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पे आई आ जाएगा। उसके बाद फिर से कॉमा कॉमा के बाद अब ये टू कैसे आ रहा है? ये वाला टू असल में टू मल्टीप्लाई बाय वन के साथ आ रहा है। तो इस टू का क्या मतलब है? नम मल्टीप्लाई बाय इसका क्या मतलब है आई। तो ये यहाँ पे एक फॉर्मूला लगेगा, ये बन जाएगा नम मल्टीप्लाई बाय आई। और एक चीज मैं यहाँ पे मिस कर गया हूँ, चलें उस चीज की तरफ मैं वापस आता हूँ। अगर मैं इसको रन करता हूँ तो ये इसकी आउटपुट है। अभी देखिए इसकी आउटपुट आपको क्लियरली नजर नहीं आ रही है क्योंकि मैंने लाइन ब्रेक इसमें ऐड नहीं की। अगर मैं इसमें लाइन ब्रेक ऐड कर लेता हूँ तो फिर सब कुछ क्लियर हो जाएगा। यहाँ पे मैंने लाइन ब्रेक ऐड कर ली बैकवर्ड स्लैश और एन के साथ। अब अगर मैं इसको एग्जीक्यूट करता हूँ तो ये देखें मेरे सामने इजीली लूप प्रिंट हो गया। टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, टू टू, टू थ्री ज़ा सिक्स, टू फोर ज़ा एट, टू फाइव ज़ा टेन। तो ये सारे का सारा काम लॉजिकल है। Programming की तरफ आप जब भी आते हैं आपको लॉजिकली अच्छा खासा काम करना पड़ता है। आपकी लॉजिक बिल्डिंग पावर अच्छी होनी चाहिए। वो अच्छी कैसे होती है? स्टेप बाय स्टेप होती है। आप प्रैक्टिस करते हैं, प्रैक्टिस के साथ आप ठीक हो जाते हैं। चलिए इसको डायनामिक बनाते हैं। अभी तो यहाँ पे जो मैंने टू लिखा हुआ है मैंने इसको हार्ड कोड कर दिया, ये चेंजेबल नहीं है। ये यूज, ये जो इनपुट आ रही, ये जो नंबर आ रहा है इसको यूजर से लेते हैं।
Input a number scanf scanf में जाकर मैं लिखूँगा डी कॉमा और जिस वेरिएबल में इनपुट आ रही है, उस वेरिएबल का नाम, यानी इसको मैं रिमूव करता हूँ यहाँ से, इसको यहाँ पे लिख देता हूँ, और इनिशियली इसको मैं ज़ीरो से इनिशियलाइज कर देता हूँ, यानी कि जिसमें इनिशियल वैल्यू है वो ज़ीरो है। अब नीचे आके यहाँ पर मैं इनपुट वाला काम कर लेता हूँ। यहाँ पे मैं लिखूँगा एम्परसेंड और नम। एम्परसेंड और नम लिखने के बाद अगर मैं इसको एग्जीक्यूट करता हूँ तो अब मुझसे इनपुट मांगी जाएगी। मैं यहाँ पे लिखता हूँ थ्री मैंने जैसे ही एंटर की की हिट की तो नीचे मेरे पास आउटपुट आ गई। थ्री वन ज़ा थ्री थ्री टू ज़ा six nine twelve fifteen and so on ये थर्टी तक गई। तो सक्सेसफुली टेबल जनरेट होगी। मैंने डायनामिकली जनरेट किया। ये बेसिकली फ़र्स्ट टाइप थी लूप की। अब इसमें जो सेकंड टाइप है उसको देखते हैं। while loop जितने भी मैं लूप्स आपके साथ डिस्कस करूँगा, जितने भी लूप्स अवेलेबल हैं, सब में ये तमाम के तमाम पार्ट्स आते हैं और इसी सीक्वेंस में आते हैं। सबसे पहले ये दो पार्ट्स एग्जीक्यूट होते हैं और फिर जो रिमेनिंग टाइम उसने लूप में चलना होता है, फिर ये दो पार्ट्स एग्जीक्यूट होते हैं रिपीटेडली जब तक कंडीशन फॉल्स नहीं हो जाती। इसको मैं रिमूव करता हूँ इस पूरे के पूरे पार्ट को। रिमूव कर देने के बाद अब while loop की बात करते हैं। अब while loop का सिंटेक्स क्या होता है? while loop का सिंटेक्स कुछ इस तरह से होता है। कंडीशन और चेंज इसके अंदर आता है। और यहाँ पे आप देखें कितनी चीज़ें अवेलेबल हैं, कितनी मिस हैं। यहाँ पे कंडीशन अवेलेबल है, चेंज अवेलेबल है, लेकिन इनिशियलाइजेशन अवेलेबल नहीं है। तो इनिशियलाइजेशन मैं यहाँ पे बाहर करवा दूँगा। इनिशियलाइजेशन तो इनिशियलाइजेशन यहाँ पे हो जाएगी। इसको सेपरेट कर देता हूँ लाइन लगा के। चलिए हम while loop लिखते हैं। यहाँ पे मैं लिखा int i equals to one while और यहाँ पे कंडीशन आ गई i is less than और इक्वल टू टेन।
सेम लाइक बिफोर ये लूप चलता रहेगा कब तक, जब तक कंडीशन सेटिस्फाई होती रहेगी, कंडीशन ट्रू रहेगी। जब तक आई में 11 नहीं आ जाता ये लूप चलता रहेगा। यानी फॉर एग्जांपल अगर आई में 11 आ जाता है और यहाँ पे कंडीशन चेक होती है तो क्या होगा, क्या 11 10 से छोटा है? नहीं, कंडीशन फॉल्स हो गई, ये वाला पार्ट फॉल्स हो गया। क्या 10 और 11 दोनों इक्वल हैं? वो भी इक्वल नहीं है, तो ये एंटायर कंडीशन फॉल्स होगी और लूप टर्मिनेट कर जाएगा। तो इसकी जगह पे मैं यहाँ पे आई लिख देता हूँ। अब जो नीचे वाला पार्ट है इसमें आके मैंने आई प्लस प्लस लिख दिया। बेशक आई प्लस प्लस लिखते हैं या i equals to i plus one लिखते हैं, अप टू यू। इसका शॉर्ट हैंड है जैसे मैंने आपको पहले बताया था। अब यहाँ पे मैंने लिखा प्रिंट एफ और मैं इसको प्रिंट करवाना चाह रहा हूँ। मैं लिखता हूँ percentage D backward slash N, N की जगह पे टी लिख देता हूँ, टैब के साथ प्रिंट करवाता हूँ और आई। अगर मैं प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करता हूँ तो ये देखें 1 2 3 4 5 6 7 8 9 एंड 10। एग्जीक्यूशन कैसे हुई? सबसे पहले इनिशियलाइजेशन, वही स्टेप्स जो मैंने पहले बताए थे। सबसे पहले इनिशियलाइजेशन, फिर कंडीशन चेक हुई। कंडीशन अगर सेटिस्फाई हो गई, लूप की बॉडी के अंदर आ गए। लूप की बॉडी स्टार्ट कहाँ से हो रही है, एंड कहाँ पे हो रही है। ये जो ब्रेसेस आपको नजर आ रही हैं, एक ओपनिंग है, एक क्लोजिंग है, ये लूप की बॉडी है। ये वाला पार्ट एग्जीक्यूट हुआ और ये वाला पार्ट इंक्रीमेंट हो गया। इंक्रीमेंट हो जाने के बाद फिर से कंडीशन चेक हुई। तो जो सीक्वेंस ऑफ स्टेप्स मैंने आपको पहले बताए थे, same sequence of steps use होंगे यहाँ पे भी। इसको बल्कि मैं थोड़ा सा ज़्यादा डिटेल में बता देता हूँ, इसमें थोड़ा सा रूम एडअप कर लूँ। आई थिंक इसे रिमूव ही कर देता हूँ। इसको एक दफ़ा फिर से कॉपी कर लेता हूँ। और मैं चाह रहा हूँ कि इसी जगह पे सबसे पहले साथ इसके आ, इसके इसके बाद यानी कि do while loop जो है उसको भी डिस्कस कर लेते हैं। अब इसकी एग्जीक्यूशन कैसे होगी, मैं नंबरिंग कर देता हूँ।
जब फर्स्ट टाइम लूप चलेगा सबसे पहले इनिशियलाइजेशन होगी। इनिशियलाइजेशन के बाद ये वाला पार्ट एग्जीक्यूट होगा, फिर ये इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट होगी और इंक्रीमेंट होगा। ये फर्स्ट टाइम के चलने पे होगा। और जो स्टेप्स का सीक्वेंस बन रहा है वो मैं मेंशन कर देता हूँ। ये स्टेप नंबर वन होगा और ये जो कंडीशन चेक हो रही है ये स्टेप नंबर टू होगा, ये स्टेप थ्री, ये स्टेप फोर। अगर नीचे वाले पार्ट में आते हैं तो सबसे पहले ये वाला पार्ट एग्जीक्यूट होगा, फिर कंडीशन एग्जीक्यूट होगी और उसके बाद प्रिंट वाला पार्ट एग्जीक्यूट होगा। अब इसका जो सीक्वेंस है वो भी मैं डिफाइन कर देता हूँ, यानी वन, टू पे कंडीशन और थ्री पे प्रिंट स्टेटमेंट। तो आई होप ये बॉक्सेस बनाने के बाद, सीक्वेंस बता देने के बाद आपको इस लूप का भी आइडिया हो गया। कंफ्यूजन हुई तो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। अब यहाँ पे do while loop लिखते हैं। तो जब do while loop की बात की जाती है उसमें भी तीनों चीजें आती हैं, इनिशियलाइजेशन है, फिर कंडीशन है, फिर चेंज है। लेकिन do while loop का एक सीक्वेंस थोड़ा सा डिफरेंट है। इसको अगर मैं कॉपी करता हूँ, कॉपी कर लेने के बाद जो do while loop का केस बनता है वो ये बनता है। सबसे पहले इनिशियलाइजेशन, फिर चेंज, और चेंज के बाद फिर कंडीशन, यानी कि इसमें लास्ट में कंडीशन चेक होती है। तो इसका सिंटेक्स कुछ इस तरह से है, do change while condition. Condition सबसे लास्ट में चली जाती है और इनिशियलाइजेशन वाला पार्ट वो बाहर आ जाता है। तो ये इसका बेसिकली सीक्वेंस बनता है। अगर मैं नीचे आता हूँ और फॉन्ट साइज थोड़ा सा छोटा कर देता हूँ, इस पार्ट में आके सबसे पहले मैंने इनिशियलाइजेशन कर दी, यानी कि ये वाला पार्ट मैंने लिख दिया। उसके बाद अब मैं लूप की बॉडी लिखता हूँ, do while और यहाँ पे आगे टर्मिनेटर भी आएगा इस जगह पे, क्योंकि इंस्ट्रक्शन यहाँ पे टर्मिनेट कर रही है। अब जो डू के अंदर वाला पार्ट है, यहाँ पे चेंज आएगा। यानी यहाँ पे मैंने लिख दिया आई प्लस प्लस और साथ मैंने यहाँ पे मैसेज भी प्रिंट करवा दिया। I is less than और इक्वल टू टेन अब इसकी एग्जीक्यूशन कैसे होगी? सबसे पहले मैंने वेरिएबल को इनिशियलाइज किया लूप की बॉडी स्टार्ट हो गई। यहाँ पे आप नोट करें कंडीशन नहीं है, सबसे पहले कंडीशन नहीं आ रही है, यानी कि डायरेक्टली लूप की बॉडी स्टार्ट हो गई। लूप की बॉडी स्टार्ट हो जाने पे प्रिंट एफ़ वाली स्टेटमेंट एग्जीक्यूट हुई, उसके बाद इंक्रीमेंट हुआ, यानी कि चेंज वाली स्टेटमेंट और उसके बाद जो while वाली कंडीशन है, ये कंडीशन चेक हुई। अगर तो कंडीशन ट्रू हो गई एग्जीक्यूशन फिर से प्रिंट वाले पार्ट पे आ गई, उसके बाद फिर से इंक्रीमेंट हुआ, उसके बाद फिर से while वाला पार्ट एग्जीक्यूट हुआ, यानी कि कंडीशन चेक हुई। तो अगर इसको आप क्लियरली विजुअलाइज करना चाहते हैं तो इसको भी मैं पेंट पे जाकर डिफाइन कर देता हूँ। रनिंग आउट ऑफ़ रूम लेकिन uh, मेरे ख्याल से ठीक है। ओके, तो यहाँ पे जो बेसिकली सीक्वेंस बन रहा है इंस्ट्रक्शंस का वो कुछ इस तरह से बन रहा है। सबसे पहले ये वाली इंस्ट्रक्शन चली फिर ये एग्जीक्यूट हुई फिर ये एग्जीक्यूट हुई और उसके बाद जाके कंडीशन चेक हुई। लेकिन अगर नीचे वाले पार्ट में आते हैं तो यहाँ पे मैं कलर डिफरेंट चूज़ कर लेता हूँ। जब सेकंड टाइम लूप चला प्रिंट वाली स्टेटमेंट उसके बाद ये वाला पार्ट और उसके बाद कंडीशन इनकी नंबरिंग भी कर देता हूँ। पहली स्टेटमेंट ये थी, दूसरी ये थी और तीसरी ये नीचे वाली थी। ये सीक्वेंस चला, यानी वन टू थ्री।
और उसके बाद फिर से वन टू थ्री। और अगर मैं ऊपर आता हूँ, जो फर्स्ट टाइम लूप चला, तो पहली जो इंस्ट्रक्शन चली थी वो ये वाली चली थी, ये वाली इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट हुई थी। जो दूसरी इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट हुई थी वो ये थी, जो थर्ड थी वो ये थी, और जो फोर्थ थी वो ये थी कंडीशन। तो ये सीक्वेंस आपके सामने है। इसको अगर मैं एग्जीक्यूट करता हूँ तो ये देखिए मेरे पास सेम आउटपुट आ गई, one two three four five six seven eight nine ten. यहाँ पे एक चीज नोट करने की है, आप नोट करें कंडीशन कोई नहीं ऊपर, यानी फॉर एग्जांपल अगर मैं यहाँ पे कोई बड़ी वैल्यू दे देता हूँ, लेट्स सपोज हंड्रेड दे देता हूँ, क्या हंड्रेड टेन से बड़ा है? कंडीशन देखें तो कंडीशन फॉल्स होती है, लेकिन लूप चलेगा एक दफा। इनिशियलाइजेशन हुई, डू वाला पार्ट एग्जीक्यूट हुआ, प्रिंट हो गया, यानी कि जो भी नंबर आपने प्रिंट करवाना था यहाँ पे हंड्रेड प्रिंट हो गया, आई प्लस प्लस, यहाँ पर आके हंड्रेड की हंड्रेड की जगह पे इंक्रीमेंट हुआ तो वन जीरो वन आ गया। तो वन जीरो वन, क्या वन जीरो वन टेन से छोटा है? क्या वन जीरो वन टेन के बराबर है? तो ये जो कंडीशन है ये कंप्लीटली फॉल्स होगी और लूप टर्मिनेट कर गया। इसकी एग्जीक्यूशन आपको दिखाता हूँ। ये देखें हंड्रेड। तो हमेशा एक चीज याद रखें, अभी तो जस्ट मैं यहाँ पे प्रिंट करवा रहा हूँ, तो प्रिंट वाला जो पार्ट है बेसिकली यहाँ पे आपकी अपनी इंस्ट्रक्शंस आएंगी जो आप स्पेसिफिक काम करवाना चाह रहे होंगे। फर्दर मोर, जो मैंने यहाँ पे इंक्रीमेंट वाला काम किया, अगर आप for लूप में काम नहीं कर रहे हैं तो आपके हाथ में कंट्रोल आ जाता है कि आप पहले इंक्रीमेंट करवाना चाह रहे हैं, यानी कि यहाँ पे इंक्रीमेंट करवाना चाह रहे हैं या यहाँ पे करवाना चाह रहे हैं। मैंने लाइन नंबर 45 पे करवाया है, तो आप प्रिंट की स्टेटमेंट से पहले भी इंक्रीमेंट करवा, करवा सकते हैं। और यही सेम काम आप while लूप में भी कर सकते हैं, यानी कि while लूप में भी आप इंक्रीमेंट पहले भी करवा सकते हैं, बाद में भी करवा सकते हैं। It's totally up to you, control है आपके पास। अब क्विकली यहाँ पे मैं एक छोटी सी एग्जांपल करता हूँ नेस्टेड लूप की, और उसके बाद इस लेसन को कंप्लीट करते हैं। अब नेस्टेड लूप कैसे लिखते हैं? मैं सबसे पहले लेट सपोज यहाँ पे for लूप लिखता हूँ, i equals to zero, for i equals to one, i is less than और equals to ten, i plus plus. तो टेन की जगह पे मैं यहाँ पे फाइव लिख देता हूँ। हमेशा एक चीज याद रखें, जब एग्जीक्यूशन लूप के अंदर जाती है, या आप कह सकते हैं कि लूप उतनी देर तक चलता है जब तक कंडीशन आपकी सेटिस्फाई रहती है। लूप कहाँ से स्टार्ट हो रहा है? लाइन नंबर फोर्टी से। कहाँ पे एंड हो रहा है? लाइन नंबर फोर्टी टू पे। लाइन नंबर फोर्टी थ्री जो है वो लूप के बाद वाली है। तो लूप कब तक, एग्जीक्यूशन लूप के अंदर कब तक रहेगी? जब तक ये कंडीशन ट्रू रहेगी। कंडीशन जैसी फॉल्स हो जाती है लूप टर्मिनेट कर जाएगा, एग्जीक्यूशन लाइन नंबर फोर्टी थ्री पे आ जाएगी। ओके, अगर आप नेस्टेड लूप लिखना चाहते हैं तो वो इस तरह से आएगा। Int j equals to zero, j equals to one, j is less than or equals to five, j plus plus. अब यहाँ पे नोट करें ये लूप कैसे चलेगा। जो एक्सटर्नल लूप है फर्स्ट टाइम वो चला, कंडीशन सेटिस्फाई हो गई, एग्जीक्यूशन लाइन नंबर 42, 42 पे आ गई। उसके बाद जो एग्जीक्यूशन है वो लाइन नंबर 43 पे आ गई। जब 43 पे एग्जीक्यूशन आ गई, ये एक और लूप है। तो लूप कब तक चलता है? जब तक कंडीशन ट्रू रहती है। तो ये लूप कितनी दफा चलेगा? ये 1 से लेके 5 तक चलेगा। जब ये लूप टर्मिनेट कर जाएगा, जब कंडीशन फॉल्स हो जाएगी, फिर एग्जीक्यूशन लूप के बाहर आ जाएगी, यानी कि इस जगह पे आ जाएगी। इस जगह पे आने के बाद अगर आप इस जगह पे आते हैं तो आप नोट करें ये किस लूप का स्कोप है, आप किसकी बॉडी में आ गए हैं? आप बाहर वाले लूप की बॉडी में आ गए। इंक्रीमेंट हो जाएगा आई में, आई में इंक्रीमेंट हुआ, फिर से कंडीशन चेक हुई, कंडीशन ट्रू हो गई, एग्जीक्यूशन लाइन नंबर 40 पे आ गई, 42 पे, सॉरी 41 पे तो लूप है, 42 पे एग्जीक्यूशन आ गई। उसके बाद इंटरनल लूप फिर से आ गया, तो इंटरनल लूप फिर से स्टार्ट हुआ, यानी कि जे को फिर से वैल्यू 1 मिल रही है। जे में जो पुरानी वैल्यू पड़ी हुई थी जिसकी वजह से ये लूप टर्मिनेट किया था, जो कि 6 थी, वो फिर से 1 हो गई इनिशियल वैल्यू। इंटरनल लूप फिर से एग्जीक्यूट हुआ, इंटरनल लूप जैसे ही टर्मिनेट हुआ, आप फिर से बाहर जो एक्सटर्नल लूप है उसकी बॉडी में आ गए, और ये लूप मुसलसल चलता रहा। कब जाके कंप्लीट हुआ? जब बाहर वाला लूप, बाहर वाले लूप की कंडीशन फॉल्स हो गई। तो कहने का मतलब ये है, अंदर वाला लूप कितनी दफा चला? बाहर वाले लूप के हर, बाहर वाले लूप की हर इटरेशन पे अंदर वाला लूप 5 दफा चला, यानी कि बाहर वाला लूप पहली दफा चला, अंदर वाला लूप 5 दफा चला, फिर बाहर वाला लूप दूसरी दफा चला, अंदर वाला लूप 5 दफा चला, फिर बाहर वाला लूप तीसरी दफा चला, अंदर वाला लूप पांचवी दफा चला, 5 दफा चला, बाहर वाला लूप 4 दफा चला, फिर अंदर वाला लूप 5 दफा चला, यानी कि 1 से 5 तक चला। तो लूप इस तरह से चलता है। अगर यहाँ पे मैं इनकी आउटपुट डिस्प्ले कराता हूँ तो ये कुछ इस तरह से नजर आएगा। प्रिंटफ, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ जे, और इसके आगे जे की वैल्यू आ जाएगी, सॉरी आई, और इसके आगे आई की वैल्यू आ जाएगी, परसेंटेज डी, और इसके आगे मैं एक लाइन भी लगा देता हूँ। ये लाइन इसके नीचे आएगी, यानी यहाँ पे लाइन ब्रेक हो जाएगी और ये लाइन उसके नीचे डिस्प्ले हो रही होगी, कॉमा और आई।
और जो जे वाला पार्ट है, अब इसको देख लेते हैं। इसको पेस्ट किया, पेस्ट करने के बाद आई की जगह पे मैंने जे लिख दिया और यहाँ पे जे की वैल्यू आ गई। आई को रिमूव करना पड़ेगा, इसकी जगह जे आ जाएगा। प्रिंट एफ, ये जस्ट मैं लूप की फॉर्मेटिंग कर रहा हूँ, जो आउटपुट है मैं उसको फॉर्मेट कर रहा हूँ कि आउटपुट बिल्कुल क्लियर नजर आनी चाहिए। इस पार्ट को कॉपी कर लेता हूँ, पेस्ट। सॉरी, ये जो मैंने लाइन ब्रेक पीछे ऐड कर दिया था इसको लास्ट में करना पड़ेगा। अब अगर मैं इस लूप को एग्जीक्यूट करता हूँ तो इसका रिजल्ट देखें। बाहर वाला लूप जो आई वाला है वो एक दफ़ा चला, जो इंटरनल लूप है वो कितनी दफ़ा चला? पांच दफ़ा, एक दो तीन चार पांच, वो फाइव टाइम्स चला। जो आई है वो जब सेकंड टाइम चला, जे वाला लूप फिर से पांच दफ़ा चला। अ, ये जो जे वाला लूप है, फिर मैं यहाँ पे भी लाइन ब्रेक ऐड कर देता हूँ, ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। अब क्लियर हो गया। आई फर्स्ट टाइम चला, जे वाला वन से लेके फाइव तक चला। आई सेकंड टाइम चला, जे वाला वन से लेके फाइव टाइम चला। कहने का मतलब ये है कि लूपिंग इटरेशंस को अगर आप देखते हैं तो बाहर वाला लूप उसकी फर्स्ट इटरेशन पे अंदर वाला पांच दफा चला, उसकी सेकंड इटरेशन पे भी अंदर वाला लूप पांच दफा चला, उसकी थर्ड इटरेशन पे भी अंदर वाला लूप पांच दफा चला। तो लूप कब तक चलता रहा? जब तक बाहर वाला लूप टर्मिनेट नहीं हो गया। तो इसी तरह से जो बाकी के लूप्स हैं, जैसे while लूप है, उसके बाद do while loop है, आप उनके भी नेस्टेड लूप्स बना सकते हैं। नेस्टेड का मतलब होता है, नेस्टेड लूप का मतलब होता है लूप विद इन अ लूप। अब फॉर एग्जांपल अगर एक ये लूप है तो इसके अंदर और भी लूप आ सकता है। इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ। यहाँ पे भी लूप आ सकता है और उसके बाद एक और नीचे भी लूप आ सकता है। तो ये डिपेंड करता है आपकी रिक्वायरमेंट क्या है, आप क्या चीज़ लिख रहे हैं, क्या चीज़ बना रहे हैं, आपका प्रोग्राम क्या चाह रहा है आपसे। अब यहाँ पे क्विकली एक while लूप बनाते हैं जो कि नेस्टेड होगा। while लूप थोड़ा सा डिफरेंट होता है जब आप नेस्टेड लूप बनाते हैं। while, और मैंने यहाँ पे लिखा i is less than और इक्वल्स टू फाइव, उसके साथ ही मैं लूप के अंदर आ गया j equals to one, while J is less than और इक्वल्स टू फाइव और इस लूप के बाहर आके मैंने लिख दिया आई प्लस प्लस और जो इंटरनल लूप है उसमें आके मैंने लिख दिया जे प्लस प्लस तो ये देखें सक्सेसफुली while लूप भी बन गया। तो आप यहाँ पे कंफ्यूज हो सकते हैं, आप कह सकते हैं कि मैंने j इक्वल टू वन क्यों किया है? मैंने j इक्वल टू वन इसलिए किया है, आप स्क्रॉल अप करें और यहाँ पे स्टेप्स देखें। सबसे पहले इनिशियलाइजेशन होती है लूप की, उसके बाद कंडीशन चेक होती है और उसके बाद फिर चेंज वाला पार्ट आता है। सबसे पहले इनिशियलाइजेशन हुई, यहाँ पर जो लूप है इसको मैं वन से इनिशियलाइज कर देता हूँ दोनों को, यानी कि वन टू फाइव। सबसे पहले इनिशियलाइजेशन हो गई, बाहर वाला लूप एग्जीक्यूट हुआ, जब फर्स्ट टाइम एग्जीक्यूट हुआ कंडीशन ट्रू हो गई, लाइन नंबर 44 एग्जीक्यूट हुई। अब लाइन नंबर 44 पे जो इनर लूप है, यानी जो जे वाला लूप है, मैं उसको इनिशियलाइज कर रहा हूँ। फिर कंडीशन चेक हुई, लूप उस टाइम तक चलता रहा जब तक कंडीशन फॉल्स नहीं हुई। जैसी कंडीशन फॉल्स हो गई, एग्जीक्यूशन लाइन नंबर 49 पे आ गई। लाइन नंबर 49 पे आके इंक्रीमेंट हुआ किसमें? आई में। आई की जो भी वैल्यू थी उसमें वन ऐड हो गया। कंडीशन अगर फिर भी सेटिस्फाई हो जाती है, लाइन नंबर 44 पे आके जे की वैल्यू फिर से वन हो जाती है और उसके बाद इनर लूप चलेगा एंड सो ऑन। ये स्टेप्स वैसे के वैसे ही परफॉर्म होंगे। तो इसी तरह से जो do while loop है आप वो भी बना सकते हैं। ये while वाला पार्ट आ गया, i is less than और इक्वल्स टू फाइव। जो बाहर वाला लूप है मैं अगर उसकी बॉडी में आता हूँ तो यहाँ पे आके आई प्लस प्लस लिख देता हूँ। जो इंटरनल लूप है उसके अंदर आता हूँ तो यहाँ पर आके जे प्लस प्लस लिख देता हूँ। तो जो चेंज वाला पार्ट है उसमें उसमें इंक्रीमेंट भी हो सकता है, उसमें डिक्रीमेंट भी हो सकता है। जो ये वाला पार्ट है चेंज वाला, ये आपकी रिक्वायरमेंट पे डिपेंड करता है। तो जो सीक्वेंस ऑफ स्टेप्स मैंने do while loop के बताए थे, सेम वही सीक्वेंस ऑफ स्टेप्स यहाँ पे इस्तेमाल होंगे। अब do while loop के अंदर आप अगर नेस्टेड लूप लगाना चाहते हैं तो इंटरनल लूप आप for लूप भी लगा सकते हैं। ऐसी अगर while लूप है तो while लूप के अंदर भी आप नेस्टेड लूप अगर यूज करना चाहते हैं तो internal loop for loop use कर सकते हैं। और इसी तरह अगर आपने for लूप यूज किया हुआ है तो उसके अंदर वाला जो लूप है वो आप while यूज कर सकते हैं, आप do while भी यूज कर सकते हैं। जो ज्यादातर लूप्स इस्तेमाल होते हैं वो दो हैं, वो एक while लूप है और एक for लूप है।
तो आई होप आज का जो लेसन है ये आ, आपके लिए बिल्कुल ठीक रहा, चीज़ें आपको प्रॉपर वे में क्लियर हो गई, लेकिन अगर आपको फिर भी क्लियर नहीं होती हैं तो आप मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। मेरा फेसबुक पे ग्रुप है, आप उसको ज्वाइन कर लें, फर्दर मोर जो चैनल है उसको सब्सक्राइब कर लें और प्लीज़ मुझे फीडबैक दें। और अगर किसी चीज़ की आपको प्रॉपर समझ नहीं आती है तो आप मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं वंस अगेन। आज के लिए इतना काफ़ी है, इंशाल्लाह जो नेक्स्ट लेसन है उसमें मुलाकात होगी। तब तक के लिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।